नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. तो दोस्तों ITI Pass candidate के लिए एक और भर्ती आ चुकी है बीएसएफ के अंदर, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स। इसके अंदर दोस्तों वैसे तो वैकेंसी काफ़ी सारी हैं, पर मेरा मेन फोकस ITI वाले बच्चों के लिए रहेगा। जिन बच्चों ने ITI पास की है और वो देश सेवा करना चाहते हैं तो उनके लिए काफ़ी सुनहरा मौका है बीएसएफ के अंदर जाने का। बीएसएफ के अंदर ITI Pass candidate के लिए वैकेंसी है, काफ़ी अच्छी पोस्ट हैं, सैलरी स्ट्रक्चर भी काफ़ी अच्छा है। इसके अंदर आप क्या क्या फैसिलिटी मिलेगी, एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सारी बातों का डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। तो चलते हैं दोस्तों इसके ऑफिशियल नोटिस पे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बीएसएफ का ऑफिशियल नोटिस है। <clears throat> इसके अंदर ग्रुप सी और ग्रुप बी दो वैकेंसियाँ निकाली गई हैं। तो दोस्तों देखिए इसके अंदर आपको सब इंस्पेक्टर की भर्ती मिलेगी, सब इंस्पेक्टर मास्टर की, सब इंस्पेक्टर इंजन ड्राइवर की, सब इंस्पेक्टर वर्कशॉप की। तो दोस्तों ITI वाले बच्चों को सब इंस्पेक्टर वर्कशॉप के अंदर <clears throat> workshop के अंदर डाला हुआ है। इसके अंदर आप ट्रेड देख सकते हैं कि ITI की कौन-कौन सी ट्रेड है जो अप्लाई कर सकती हैं। इसके अंदर दोस्तों मैकेनिकल डीजल है, इलेक्ट्रीशियन है, एसी टेक्नीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, मशीनिस्ट है, कारपेंटर है, प्लम्बर है। ये ट्रेड आप अप्लाई कर सकती हैं और कैटेगरी वाइज इनको बांटा गया है दोस्तों। कैटेगरी आप देख सकते हैं जनरल में कितनी सीटें हैं, ईडब्ल्यूएस में, ओबीसी में, एससी में, एसटी में। दोस्तों अगर पे स्केल की बात की जाए तो जो हेड कांस्टेबल वर्कशॉप के अंदर ITI वाले कैंडिडेट को लिया गया है, इनको लेवल थ्री के हिसाब से पे किया जाएगा, जो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेके उनहत्तर हज़ार सौ रुपये है। इसके अंदर आपकी टोटल जो सैलरी मिलेगी वो ये नहीं है कि इक्कीस हज़ार सात सौ मिलेगी, इसके अंदर आपको अलाउंस वगैरह को जोड़ के आपकी सैलरी तीस से पैंतीस हज़ार के तकरीबन आपको दी जाएगी। एज लिमिट की बात की जाए दोस्तों तो इसके अंदर जो हेड कांस्टेबल वर्कशॉप के अंदर है उसकी एज बीस से पच्चीस साल मांगी गई है। और कैटेगरी वाइज एज रिलैक्सेशन में भी छूट है कि एससी को पाँच साल का, ओबीसी को तीन साल का, एक्स सर्विसमैन को तीस साल का, जो अनरिजर्व है एक्स सर्विसमैन ओबीसी है तो उनको छः साल का और एक्स में एस सी एस टी को आठ साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। <clears throat> और <clears throat> education qualification की बात की जाए दोस्तों तो इसके अंदर जो बच्चे <clears throat> education qualification में दोस्तों हेड कांस्टेबल वर्कशॉप के अंदर जिन्होंने दसवीं पास और उसी के साथ साथ ITI किया हुआ है इन ट्रेडों से electrician, machinist, carpenter, AC technician, electronics mechanic और प्लम्बर, वो बच्चे इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ITI वाले बच्चों के लिए दोस्तों एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है, ओनली दसवीं पास और ITI मांगी गई है।
और दोस्तों इसके अंदर हाइट, वेट और चेस्ट का क्राइटेरिया है, वो आप देख सकते हैं। जो पहाड़ी इलाकों के बच्चे होते हैं या फिर जो जहाँ पे तंग जगह है वहाँ के बच्चों के लिए 160 और एक सौ बासठ सेंटीमीटर का हाइट है। और अदर स्टेट नॉर्थन जोन के जो बच्चे हैं वहाँ एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट और चेस्ट 75 से 80 सेंटीमीटर एक्सटेंड होने के बाद मांगी गई है। ये दोस्तों मेडिकल एग्जामिनेशन है, आई सिक्स वाई सिक्स वगैरह चाहिए। टैटू वगैरह के बारे में बताया गया दोस्तों, टैटू वगैरह नहीं होना चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस की बात की जाए तो दोस्तों इसका सिलेक्शन प्रोसेस दो फेज़ में होगा। ये फर्स्ट फेज़ के अंदर <clears throat> रिटन एग्ज़ाम होगा और सेकंड फेज़ के अंदर दोस्तों आपके डॉक्यूमेंटेशन चेक होंगे, उसके बाद फिजिकल मेजरमेंट होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, उसके बाद ट्रेड टेस्ट होगा और मेडिकल एग्ज़ाम होगा और उसके आप, बाद आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। रिटन एग्ज़ाम की बात की जाए तो इसके अंदर दोस्तों उन्होंने बताया है कि सौ नंबर का पेपर होगा और सौ क्वेश्चन आएंगे, जिसके लिए आपको दो घंटे दिए जाएंगे। सिलेबस भी इन्होंने बताया हुआ है कि क्या क्या सिलेबस रहेगा इनका और किस किस सिलेबस में किस किस हिसाब से क्वेश्चन आएंगे। और और दोस्तों इसमें ट्रेड टेस्ट होगा, जो बच्चे एग्ज़ाम पास कर लेंगे उनके उनके बाद उनका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा ITI Pass candidate का ट्रेड के अकॉर्डिंग कि जिस जो उनकी ट्रेड है उसके हिसाब से उनका एग्ज़ाम लिया जाएगा। उसके बाद अप्लाई करने की बात की जाए तो दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई आपको करना होगा 28 जून से पहले पहले। इसका फॉर्म दोस्तों स्टार्ट हो गया है, आप अप्लाई कर सकते हैं 28 जून से पहले पहले। फ़ी की क्राइटेरिया की बात की जाए दोस्तों तो अगर आप <clears throat> टेंथ प्लस ITI पास हैं तो आपके लिए सौ रुपये फ़ी का इन्होंने क्राइटेरिया रखा हुआ है। जो हेड कांस्टेबल वर्कशॉप में बच्चे अप्लाई करेंगे उन्हें सौ रुपये फ़ी लगेगी, बाकी जो सब इंस्पेक्टर में अप्लाई करेंगे वो दो सौ रुपये फ़ी है। और ITI वाले बच्चों के लिए सौ रुपये फ़ी का क्राइटेरिया रखा गया है। इसे दोस्तों आप ऑनलाइन पे कर सकते हैं। दोस्तों ये भाई इसके बाद इन्होंने अपने सेंटर बताए हुए हैं जहां ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ये इनके सेंटर है कोलकाता में, ग्वालियर में, बेंगलोर में, दिल्ली में, काफ़ी सारी जगह इनके सेंटर हैं। आप इसके ऑफिशियल नोटिस को हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ पे मैं इसका डिस्क्रिप्शन लिंक दे दूँगा। और दोस्तों अगर ट्रेड टेस्ट की बात की जाए कि आपको ट्रेड टेस्ट में क्या पूछा जाएगा तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ अभी। तो दोस्तों देख सकते हैं कि ट्रेड टेस्ट के अंदर आपको क्या पूछा जाएगा। जैसे कारपेंटर ट्रेड है, इसके अंदर आपको टूल्स के बारे में पूछा जाएगा कि टूल्स की आपके क्या क्या नॉलेज है, और प्रैक्टिकल के अंदर ये सब पूछा जाएगा कि क्या क्या आपका प्रैक्टिकल होगा। सेम इलेक्ट्रीशियन के अंदर टूल्स के बारे में बताया गया है दोस्तों कि टूल्स के अंदर आपको combination plier, screw driver, cutting plier, DC bulb, halogen lamp, इन टूल्स के बारे में पूछा जाएगा दोस्तों। और प्रैक्टिकल के अंदर आपसे ये सब प्रैक्टिकल करवाया जाएगा।
इन्हें आप देख सकते हैं और एग्ज़ाम के बाद अपने आप ट्रेड टेस्ट की इनसे आसानी से तैयारी करवा सकते हैं। जैसे कि बैटरी को सीरीज़ पैरेलल में जोड़ना है, primary coil testing, secondary coil testing, field coil testing, इन सारे प्रैक्टिकलों की आप तैयारी कर सकते हैं। एयर कंडीशनर टेक्नीशियन होते हैं, उनके प्रैक्टिकल के बारे में बताया है। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के जो बच्चे हैं उनके लिए टूल्स के पार्ट और उनके प्रैक्टिकल के बारे में बताया गया है। दोस्तों इस पीडीएफ को आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं और वहां से चेकआउट कर सकते हैं। इसके अंदर आपकी कैटेगरी वाइज फॉर्म भरने के बाद जो सर्टिफिकेट लगते हैं उनके फॉर्मेट भी बताए गए हैं, जैसे कि इनकम का सर्टिफिकेट है, ओबीसी का सर्टिफिकेट है। अगर किसी बच्चे का बना हुआ नहीं है तो वो इससे देख सकता है कि किस प्रकार के फॉर्मेट इन्होंने दिए हुए हैं। तो दोस्तों बहुत ही काफ़ी अच्छी भर्ती है, पे स्केल भी काफ़ी अच्छा है। जिन बच्चों ने ITI पास कर ली है और जो देश सेवा भी करना चाहते हैं, जिनका सपना था फ़ौज में भर्ती होने का, तो उनके लिए काफ़ी अच्छी वैकेंसी है और वो इसमें अप्लाई करके अपना सपना पूरा कर सकते हैं। अगर आपको इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। कीप इन टच। जय हिंद, वंदे मातरम।